हेलो दोस्तों, आज हम बहुत ही नरम सॉफ्ट पनीर के kofte बनाने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, एकदम मुंह में घुल जाने वाला और देख सकते हैं कितना स्वादिष्ट दिख भी रहा है। तो चलिए इसे बनाते हैं। इस बहुत ही आसान सी रेसिपी है दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पनीर ले लिया है, 200 ग्राम के लगभग पनीर है और यहाँ पे 3-4 आलू उबला हुआ मैंने ले लिया है मैश करके। और यहाँ पर हम डाल देते हैं 1 से 2 चम्मच बेसन और थोड़ा सा लाल मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब सभी को डालने के बाद हम यहाँ पर डाल देते हैं थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट भी हमने यहाँ पे डाल दिया है दोस्तों। और सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसका हम एक नींबू के बराबर ऐसे लोई तोड़ते हैं और इसका ऐसे गोल गोल करके ऐसे गोल बना लेते हैं। गोल शेप बनाने गोल, या फिर आप थोड़ा सा ओवल शेप में भी बना सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये है कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर में इसे हम ऐसे लपेट लेते हैं और बस इसे एक प्लेट में रख देंगे। ऐसे ही सारे kofte को हमें बना लेना है। तो सभी को मैं ऐसे ही देखिए दोस्तों तैयार कर ली हूँ। और उसके बाद हम इसके लिए कुछ मसाले तैयार करेंगे। तो यहाँ पर टमाटर है दोस्तों, 4 टमाटर को मैंने उबालने के लिए रख दिया है और यहाँ पे 4 लाल मिर्च भी डाल देती हूँ और इसे हम उबाल देते हैं। और उसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फल्ली और काजू को मैं भिगा के रख दी हूँ, बादाम फल्ली काजू को। और यहाँ पर देख सकते हैं प्याज, अदरक और लहसुन और थोड़ा सा जीरा, इसका हम पेस्ट बना लेते हैं पानी डालकर। और टमाटर जब बॉईल हो जाए तो इसे भी छील लीजिए और मिर्ची और टमाटर का भी पेस्ट बना लीजिए। और ये देखिए जो टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन वाला जो पेस्ट बनाए थे ये वो वाला है दोस्तों, प्याज, अदरक, लहसुन और यहाँ पर हमने जीरा, ये चारों का पेस्ट बना लिया है। और यहाँ पर टमाटर को भी हम पेस्ट बना लेते हैं मिर्ची के साथ। तो ये देखिए ये वाला पेस्ट तैयार हो गया, दोनों पेस्ट तैयार हो गया। और ये जो काजू वाला जो पेस्ट है वो वाला है। तो तीनों हमारा तैयार हो गया है मसाले। तो चलिए अब हम यहाँ पे kofte को तल लेते हैं। गर्मा गर्म तेल में हम kofte को ऐसे ही डाल देंगे और डीप फ्राई अच्छे से कर देंगे गोल्डन ब्राउन होते तक। इसे हम मीडियम फ्लेम पे तलेंगे दोस्तों। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से तल जाता है। अगर आप ऐसे कॉर्नफ्लावर में ऐसे कोट करके अगर तलते हैं दोस्तों तो बहुत ज़्यादा अच्छा तलता है। घोल बनाने से अच्छा आप इसको ऐसे कोटिंग कर कर करिए, बहुत अच्छा टेक्निक है। और इसके बाद देखिए यहाँ पर मैं तेल गरम कर रही हूँ थोड़ा सा। तो ये खड़े गरम मसाले हैं दोस्तों। यहाँ पर जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो हम खड़े गरम मसाले को यहाँ पे डाल देते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पर डाल देते हैं प्याज वाला जो पेस्ट हमने बनाया था उसे डाल देते हैं। सभी सामान का लिस्ट मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी कितना कितना क्वांटिटी और क्या क्या लिया है। और उसके बाद जब अच्छे से भून जाएगा दोस्तों टमाटर, सॉरी जब प्याज वाला पेस्ट, तब हम यहाँ पर टमाटर प्यूरी को डाल देंगे। तो टमाटर प्यूरी देखिए कलर कितना प्यारा आया है। अगर टमाटर को आप ऐसे बॉईल कर कर और थोड़ा सा लाल मिर्च को भी साथ में बॉईल कर कर अगर डालते हैं दोस्तों बहुत अच्छा कलर आता है। टमाटर प्यूरी बनाने के टाइम टमाटर का छिलका को निकाल कर अच्छे से ग्राइंड कीजिए। और ये देखिए जब ये अच्छे से भुन जाएगा तब हम यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, हम यहाँ पर अब मलाई डाल देते हैं। ये जो है दोस्तों घर का ही ताज़ा मलाई है, मतलब जो दूध रहता है उसी का मलाई को निकाल कर अच्छे से फेंट कर डाल दीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है दोस्तों मलाई अगर डालते हैं तो। और ये देखिए मलाई को हम अच्छे से भून लेते हैं यहाँ पर।
मलाई डालते ही तो आपको तुरंत इसे अच्छे से मतलब मीडियम फ्लेम या कम फ्लेम करके इसे अच्छे से भूनते रहिए, वरना मलाई फट जाता है। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखिए। अब यहाँ पर सूखे मसाले डाल रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे हल्दी, मिर्ची और डाल देते हैं थोड़ा सा धनिया पाउडर, हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर और गरम मसाला। इन सभी को डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये सब सूखे मसाले हैं। और यहाँ पर हम थोड़ा कसूरी मेथी भी डाल देते हैं दोस्तों। और उसके बाद यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर जो पेस्ट बनाए थे काजू वाला, उसे हम यहाँ पर डाल देते हैं। तो काजू, बादाम और फल्ली और मगज़ बीज का हमने पेस्ट बना लिया था। अगर इसमें से काजू बस मिले तो काजू बस भी आप डाल सकते हैं या मगज़ बीज भी एक ही चीज़ को भी डाल सकते हैं या फिर सिर्फ फल्ली को भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे सभी को थोड़ा थोड़ा करीब छोटा चम्मच में एक एक चम्मच लेकर बना ली थी। और ये देखिए सभी को हम अच्छे से डाल देते हैं। ये देखिए दोस्तों कलर भी अच्छा आने लग जाता है, खुशबू भी बहुत अच्छे आने लग जाता है। अगर आपको काजू वाला पेस्ट नहीं डालना तो सिर्फ मलाई से भी आप बना सकते हैं। तो मलाई अच्छे से एक कटोरी कम से कम मलाई डालें तो बहुत अच्छे से बन जाता है। और ये देखिए अब यहाँ पर हम डाल देते हैं पानी। तो पानी को हमें देख कर डालना है कि हमको ग्रेवी कितना बनाना है। ये देखिए दोस्तों, तो यहाँ पर मैं पानी डाल देती हूँ। यहाँ पर मैं दो कप के करीब पानी डाल दी हूँ। और ये देखिए अभी गाढ़ा गाढ़ा ग्रेवी आप देख रहे होंगे, क्योंकि थोड़ा सा बॉयल होगा तो और ज़्यादा ग्रेवी जो है गाढ़ा हो जाएगा। अब इसे हम ढक देते हैं और थोड़ी देर इसे हम पकाते हैं जिससे कि ग्रेवी में उबाल आ जाए। और नमक वगैरह सभी चीज़ डाल दीजिए। और उसके बाद देखिए ग्रेवी में उबाल आना शुरू होना हो रहा है। अभी अच्छे से उबाल नहीं आया है। अब देखिए अच्छे से उबाल आ गया। जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाए तभी हमें जो कोफ्ता बनाकर रखे उसे डाल दीजिए। और अगर आपको तुरंत सर्व नहीं करना है तो आप ग्रेवी को बनाकर रख दीजिए kofte को अलग। और जब सर्व करेंगे उस टाइम में ग्रेवी को गर्म करके गरम गरम ग्रेवी को kofte में डालकर भी आप सर्व कर सकते हैं। अगर हम एक साथ पहले डाल देते दोस्तों तो सभी जो कोफ्ता है ग्रेवी को एकदम ज़्यादा एब्जॉर्व कर लेता है। तो इसीलिए खाने के टाइम ही डालिए ग्रेवी को तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो ये देखिए जब ये अच्छे से उबाल आ जाए तो हम यहाँ पर kofte को डाल देते हैं, क्योंकि हम अभी सर्व करेंगे सभी को एक साथ। अगर आपको एक साथ सर्व नहीं करना है तो जितना ज़रूरत उतना डालिए, क्योंकि जो कोफ्ता है बहुत जल्दी ग्रेवी को एब्जॉर्व कर लेता है। उससे क्या है अच्छा नहीं लगता जब एकदम ज़्यादा कोफ्ता एब्जॉर्व कर लेता है। तो इसीलिए आप जब सर्व करना हो तभी गर्मा गर्म ग्रेवी को kofte ऊपर डालिए। और ये देखिए मैंने गैस को बंद कर दिया थोड़ी देर पकने के बाद। तो करीब मैं यहाँ पे दो मिनट ही पकाई हूँ, ज़्यादा नहीं पकाई हूँ, क्योंकि गर्मा गर्म ग्रेवी में कोफ्ता वैसे ही पक जाता है और एकदम सॉफ्ट है दोस्तों। धीरे धीरे से चम्मच से हिलाइए वरना टूटने का भी डर होता है। और यहाँ पर देख सकते हैं कितने अच्छे से उबाल आ रहा है। तो बस अब गैस को बंद कर दीजिए। और यहाँ पर अब हम डाल देते हैं बटर। तो अमूल बटर या फिर घर का वाइट बटर हो वो आप डाल सकते हैं। धनिया अगर आपके पास है तो कटी हुई हरा धनिया डाल दीजिए। और ये देखिए कोफ्ता कितना अच्छा से पक गया है। बहुत ही स्वादिष्ट पनीर का कोफ्ता बनकर तैयार है दोस्तों। इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी खाइए, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये देखिए यहाँ पर मैं डाल देती हूँ बटर।
बटर डालने से इसका जो टेस्ट है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी है दोस्तों, इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चे तो बहुत ज़्यादा पसंद करती है। और कुछ हरी मिर्च को ऐसे काट कर डाल दीजिए जिससे कि बहुत अच्छा टेस्ट आता है जब हरी मिर्च जो है थोड़ा सा इसमें जब पकता है गरम गरम ग्रेवी में तो। और ये देखिए थोड़ा सा ग्रेवी देखिए, देख सकते हैं कैसे कम हो गया है गरम गरम में। इसीलिए दोस्तों जब आपको जितना सर्व करना उतना ही ग्रेवी को अब इसमें ग्रेवी में आप कोफ्ता को डालें, वरना सभी कोफ्ता जो है ग्रेवी को एकदम ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेता है। और ये देखिए कोफ्ता कितना सॉफ्ट बना है, ये देखिए मैं आपको काट कर दिखा रही हूँ। तो ये देखिए दोस्तों बहुत ही स्वादिष्ट हमारा पनीर कोफ्ता बनकर तैयार है। कैसा लगा रेसिपी कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही यूनिक यूनिक रेसिपी देखने के लिए। बहुत सारी यूनिक रेसिपी दोस्तों मेरे चैनल में चेक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों को शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए दोस्तों हम अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।